नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे Acid Base Imbalance. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। काफ़ी स्टूडेंट्स की डिमांड थी कि सर जिपमर का एग्जाम आ रहा है, जीएमसीएच का हमारा एग्जाम है, AIIMS NORCET का भी एग्जाम है, और ये एक ऐसा टॉपिक है जहाँ से हर एक एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं। तो यही टॉपिक आज हम सॉल्व करने वाले हैं। बिल्कुल शॉर्ट एंड स्वीट में मैं आपको सारी चीज़ें समझाऊंगा। फिर भी अगर आपको कहीं दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। लास्ट में मैं आपको कुछ क्वेश्चंस भी सॉल्व कराऊंगा, तो वो क्वेश्चंस भी आप अच्छे से रीड करना, अच्छे से समझना। और जब भी ऐसे सवाल पूछे जाए, जैसे अभी मैं लास्ट में आपको बताऊंगा, ऐसा क्वेश्चन कोई भी पूछा जाए तो आप उसको इजीली सॉल्व कर देना। ओके, तो चलिए पहले हम समझेंगे Acid Base Imbalance. दोस्तों इसको समझने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स को शेयर जरूर कर दीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि आपको हर एक लेटेस्ट वीडियोज़ के अपडेट जल्द से जल्दी मिलती रहे। चलिए हम फटाफट से इसको सॉल्व करते हैं, इसको समझते हैं अच्छे से। Acid Base Imbalance, जैसे कि आप सभी को पता है Acid Base Balance होना बहुत ज़रूरी है हमारी बॉडी के अंदर। Acid Base Balance का काम कौन करते हैं? जैसे किडनी हो गई, लंग्स हो गया, जीआई ट्रैक्ट हो गई, तो ये क्या करते हैं? Acid Base Balance करते हैं। एसिड का और बेस का दोनों का बैलेंस बना के रखते हैं बॉडी के अंदर, है ना। चलिए अब देखिए, सबसे पहले एक पॉइंट, कुछ दो पॉइंट है वो समझ लेते हैं। इसके बाद में Acid Base Balance को समझने से पहले आपको इसकी वैल्यू पता होनी चाहिए, वो हम बाद में देखेंगे। पहले देखिए दो पॉइंट जो इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी सवाल पूछे जाते हैं। आर्टेरियल ब्लड सैंपल, सवाल पूछा जा सकता है कि एबीजी एनालिसिस के लिए आर्टेरियल जो ब्लड सैंपल लिया जाता है वो कहाँ से लिया जाता है। आंसर में आपको करना होगा रेडियल आर्टरी। सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी आपको क्या देनी है? Radial artery. Arterial blood sample radial artery से कलेक्ट करते हैं। अगर आपको आर्टेरियल जो रेडियल आर्टरी है वो ना देकर अगर आपको ब्रेकियल और फिमोरल आर्टरी दी जाए तो ये भी आप कर सकते हैं, बट आपको रेडियल आर्टरी को फर्स्ट प्रायोरिटी देनी है। इसके बाद ब्रेकियल और फिमोरल आर्टरी, यहाँ से भी ब्लड को सैंपल, जो ब्लड का सैंपल है वो कलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट एक टेस्ट है जिस जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से बहुत बार सवाल पूछे भी जा चुके हैं, एलन टेस्ट। एलन टेस्ट से आप क्या समझते हैं? To determine collateral circulation and adequacy to ulnar artery. जो अल्नर आर्टरी है उसके सर्कुलेशन और एडिक्वेसी को डिटेक्ट करने के लिए जो टेस्ट यूज किया जाता है उस टेस्ट का नाम है एलन टेस्ट। या फिर मैं एक सिंपल वर्ड में कहूँ तो अल्नर आर्टरी की पैटेंसी को चेक करने के लिए जो टेस्ट करते हैं उसको हम कहते हैं एलन टेस्ट। ध्यान रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ से बनता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये दोनों पॉइंट आप याद करना। अब देखिए, हम पहले हम पढ़ेंगे एबीजी नॉर्मल जो वैल्यूज होती है उनके बारे में।
अगर नॉर्मल वैल्यूज़ हमारे को पता है तो हम Acid Base Imbalance का चाहे कैसा भी सवाल हो हम उसको सॉल्व कर सकते हैं। अगर एबीजी वैल्यूज़ का हमें पता ही नहीं है तो Acid Base Balance का कितना इजी सवाल हो वो हमारा गलत हो जाएगा। तो अपने को सबसे पहले तो एबीजी जो वैल्यूज़ है वो नॉर्मली अपने को याद करनी है। देखिए एबीजी रिजल्ट में पीएच, पीएच जो है वो नॉर्मली कितनी होती है, ये नॉर्मली सारी चीज़ें जो भी है यहाँ पे एबीजी रिजल्ट ये ब्लड का है। नॉर्मली जो ब्लड में इतनी प्रेजेंस इनकी होती है, अगर इनमें डिसबैलेंस होता है, यानी अगर ये वैल्यूज़ ऊपर नीचे होती है, मतलब Acid Base Imbalance हो रहा है, Acid Base Imbalance हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे पीएच 7.35 टू 7.45, ये तो आप सभी को पता ही है, पीएच तो आप सभी याद कर ही लेते हो, है ना। 7.35 टू 7.45 ये नॉर्मल पीएच होती है। बात करते हैं PCO2, carbon dioxide, partial of carbon dioxide, ये होता है नॉर्मली 35 टू 45 mmHg। ये वैल्यूज़ ध्यान रखना, मैं फिर कह रहा हूँ, ये वैल्यूज़ अगर आपको याद है तो Acid Base Imbalance का कैसा भी सवाल हो आप उसको सॉल्व कर दोगे। नेक्स्ट देखिए HCO3 बाइकार्बोनेट कितना होगा, 22 टू 28 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर, ये नॉर्मल वैल्यू है बाइकार्बोनेट की। पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन जो PO2 है ये नॉर्मली होता है 80 टू 100 mm of Hg। Next SpO2, saturated partial pressure of oxygen कितना होता है, 95 टू 100%। तो देखिए SpO2, SpO2 95 से अबव होगा, नॉर्मली 95 से अबव होगा और 100% तक होगा। P A, uh, PO2 जो है वो 80 टू 100 mm Hg होगा। ये वैल्यूज ध्यान रखना, ये वैल्यूज ही आपका सवाल सही करवाएगी, ध्यान रखना। अब देखिए एक ट्रिक मैं आपको बताता हूँ, रोम आपने सुनी होगी रोम। अगर इम्बैलेंस, Acid Base Imbalance को याद करना है तो एक ट्रिक आपको याद करनी है रोम। रोम में चार वर्ड है, R O M E, R O M E, यानी कि दो दो वर्ड कर लीजिए, R O M E, R O and M E, यानी रेस्पिरेटरी अपोजिट। रेस्पिरेटरी क्या होगा, अपोजिट होगा, यानी जैसे मैंने आपको बताया P H, P C O two and P, sorry S C O three, ये तीन वैल्यूज है, ठीक है। अब देखिए रेस्पिरेटरी अपोजिट यानी रेस्पिरेटरी में क्या होगा, अगर पीएच बढ़ रही है तो CO2 और HCO3 गिरेगा, मतलब पीएच इंक्रीज हो रही है तो PCO2 और HCO3 डिक्रीज होंगे। चाहे पीएच घट रही है तो इसमें PCO2 और HCO3 इंक्रीज हो जाएंगे। बस मतलब रेस्पिरेशन में पीएच के अपोजिट होंगे जो भी वैल्यूज है PCO2 की और HCO3 की। ओके, हो गया। नेक्स्ट एक वर्ड और है ME, यानी मेटाबॉलिक इक्वल। इसमें पीएच हो चाहे आपकी CO2 हो चाहे HCO3 हो, तीनों ही वैल्यू सेम होगी। अगर पीएच बढ़ रही है तो ये भी बढ़ जाएंगे, अगर पीएच घट रही है तो ये भी घट जाएंगे। ये तो एक सिंपल सी ट्रिक है जो आपको याद कर लेनी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक है ये, ये आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी।
देखिए यहाँ पे respiratory opposite and metabolic equal, ये एक ट्रिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद अच्छे से कर लेना। रेस्पिरेटरी में अपोजिट होगा। देखिए यहाँ पे जैसे रेस्पिरेटरी एसिडोसिस, एसिडोसिस है मतलब पीएच क्या होगी, गिरेगी। आप सभी को पता ही होगा सेवन पे न्यूट्रल होती है और इससे अगर कम हो रही है तो ये एसिड होगी, ये एसिडिक होगी, और इससे ज़्यादा हो रही है तो ये बेसिक होगी, है ना। तो ये तो नॉर्मली आप सभी जानते हैं, छठवीं क्लास से लेकर बारहवीं तक आपने पढ़ा है, कॉलेज में भी आपने पढ़ा है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए पीएच, पीएच मैंने क्या कहा अभी, रेस्पिरेटरी अपोजिट होगा, तो पीएच अगर गिर रही है तो CO2 लेवल बढ़ेगा और HCO3 लेवल बढ़ेगा। वैसे ही रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस है, यानी सात से ज़्यादा वैल्यू हो रही वो क्या होगी, एल्कलोसिस। तो यहाँ पे पीएच क्या होगी, बढ़ जाएगी, पीएच यहाँ पे बढ़ जाएगी, PCO2 यहाँ पे गिर जाएगा और HCO3 लेवल का भी, जो HCO3 लेवल है वो भी गिर जाएगा। और नेक्स्ट जो ट्रिक है वो क्या है, मेटाबॉलिक इक्वल, यानी पीएच अगर कम हो रही है तो HCO3 और PCO2 लेवल दोनों ही डिक्रीज होंगे, ये वे भी गिर जाएंगे। देखिए जैसे मेटाबॉलिक एसिडोसिस, पीएच इसमें गिर रही है, HCO3 भी गिरेगा और PCO2 भी गिरेगा। वैसे ही मेटाबॉलिक एल्कलोसिस है तो इसमें पीएच बढ़ रही है, HCO3 भी गिर, बढ़ेगा और PCO2 लेवल भी बढ़ेगा। तो ये तो एक सिंपल सी ट्रिक है, ये तो आपको याद कर ही लेनी है। इनको सॉल्व करने के लिए ये तो ट्रिक याद कर ही लेनी है, बस ट्रिक याद कर लीजिए, ये अपने आप याद हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं कंपनसेटेड, अनकंपनसेटेड और पार्शियली कंपनसेटेड। यहाँ से भी सवाल पूछे जाते हैं। पार्शियली कंपनसेटेड से सवाल पूछा जाता है, कंपनसेटेड से पूछा जाता है और अनकंपनसेटेड से पूछा जाता है। Acid Base Imbalance की स्टेजेस है ये तीन, ये तीनों स्टेज के बारे में हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। यहाँ से भी बहुत बार सवाल पूछे जा चुके हैं और अभी भी पूछे जाएंगे, ठीक है। देखिए कंपनसेटेड किसे कहेंगे? कंपनसेटेड का तो सर हमें पता है क्योंकि हमने पहले से पढ़ रखा है। मेटाबॉलिक, मेटाबॉलिक प्रॉब्लम हो चाहे रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो, दोनों में ही पीएच क्या होगी, नॉर्मल होगी। दोनों में ही पीएच क्या होगी, नॉर्मल होगी। पीएच अगर नॉर्मल है 7.35 टू 7.45, वो वैल्यू होगी आपकी कंपनसेटेड, यानी वो स्टेज कौन सी होगी, कंपनसेटेड, चाहे रेस्पिरेटरी हो मेटाबॉलिक हो। अंडरस्टैंड। नेक्स्ट पार्शियली कंपनसेटेड। अभी मैं आपको कुछ सवाल यहाँ पर भी बताऊंगा और कुछ सवाल आगे भी बताऊंगा, ओके। वो इसी मेथड से हम सॉल्व करेंगे उनको, है ना। देखिए पार्शियली कंपनसेटेड में क्या होगा, HCO3 लेवल भी एबनॉर्मल होगा और CO2 लेवल भी एबनॉर्मल होगा। ध्यान रखिएगा यहाँ पे मैंने क्या कहा है, HCO3 abnormal, CO2 level abnormal. जो नॉर्मल वैल्यू है वो याद रखना है, उसी से सारी चीज़ें हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे HCO3 भी एबनॉर्मल और CO2 लेवल भी एबनॉर्मल। नेक्स्ट है अनकम्पनसेशन। अनकम्पनसेटेड किसे कहेंगे, जिसमें HCO3 नॉर्मल हो। रेस्पिरेटरी में तो क्या होगा, HCO3 लेवल जो है वो नॉर्मल होगा और मेटाबॉलिक में PCO2 नॉर्मल होगा।
ध्यान रखना, ये चीज़ ज़रूर याद कर लेना, अनकंपनसेटेड। वैसे अगर आप पार्शियली और कंपनसेटेड और पार्शियली कंपनसेटेड को अगर आपने समझ लिया तो ये अनकंपनसेशन तो फिर आप समझ ही जाओगे। देखिए अनकंपनसेटेड में पीएच नॉर्मल रहेगी, पार्शियली कंपनसेटेड में HCO3 और PCO2 abnormal रहेगा, मेटाबॉलिक में PCO2 abnormal रहेगा और रेस्पिरेटरी में HCO3 abnormal रहेगा। लेकिन अनकंपनसेटेड में HCO3 normal होगा, यहाँ पे एबनॉर्मल है पार्शियल में और यहाँ पे HCO3 normal है अनकंपनसेटेड में। वैसे PCO2 partial में अन एबनॉर्मल है और यहाँ पे मतलब मेटाबॉलिक में, और PCO2 अनकंपनसेटेड में नॉर्मल रहेगा। अभी हम सवाल यहाँ से सोल्व करेंगे तब थोड़ा सा इजी और आपको समझ में आएगा। ये वैल्यूज़ या फिर ये जो आपको पॉइंट्स यहाँ पे बताएं, ये पॉइंट्स आपको थोड़े से याद कर लेने अच्छे से, है ना। कंपनसेटेड, पार्शियली कंपनसेटेड और अनकंपनसेटेड किसे बोलेंगे। अब देखिए कुछ यहाँ पे सवाल जो आपको दिए गए हैं। देखिए यहाँ पे पीएच, PCO2 और HCO3 level यहाँ पे दे रखा है। अब आपको यहाँ पे इस प्रकार से सवाल पूछा जा सकता है। सवाल में आपको कुछ भी दे, चाहे आ, कोई एक पेशेंट है जो मोटर व्हीकल एक्सीडेंट से आया है और उसका पीएच ये है, PCO2 ये है, HCO3 ये है, ऐसी कंप्लेन वो कर रहा है, एज नर्स आप वहाँ पे acid base balance चेक कर रहे हैं तो क्या देखने को मिलेगा, है ना। इस प्रकार से मतलब बड़ा चढ़ा के क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। देखिए यहाँ पे सवाल पीएच आपको 7.25 दी गई है, PCO2 level 50 दिया गया है और HCO3 25 दिया गया है। सवाल में दो वैल्यूज तो ठीक है, यानी पीएच गिर रही है मतलब क्या हो गया, एसिडिक हो गया, ये तो आपको पता चल ही गया है, पीएच गिर गई मतलब एसिडिक हो गया। HCO3 जो है वो नॉर्मल है, 22 टू 28 मैंने बोला है, तो वो क्या है, नॉर्मल है। तो यानी पीएच जो है नॉर्मल से ज़्यादा गिर रही है, पीएच क्या है, नॉर्मल से ज़्यादा गिर रही है। अगर नॉर्मल होती 7.35 टू 7.45 तो ये तो कंपनसेटेड कहलाती। बट यहाँ पे एक चीज़ और सॉल्व हो गई, ये अगर कम हो रही है 7.35 से और अगर अबव हो जाए 7.45 से तो ये अनकंपनसेटेड होगी। क्या होगी, अनकंपनसेटेड। अब देखिए यहाँ पे PCO2 का रोल है, PCO2 बढ़ रहा है, यहाँ पे PCO2 बढ़ रहा है, यानी कौन सा होगा, रेस्पिरेटरी। अगर HCO3 हो तो वो मेटाबॉलिक करेगा, PCO2 अगर बढ़ रहा है तो वो रेस्पिरेटरी बताएगा। तो देखिए यहाँ पे अनकंपनसेटेड रेस्पिरेटरी एसिडोसिस आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए ऐसी पीएच है 7.50 यानी 7.45 से अबव है, ये भी क्या हो गया, अनकंपनसेटेड। पीएच नॉर्मल नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। अभी मैंने आपको कंपनसेटेड, पार्शियल कंपनसेटेड, अनकंपनसेटेड जो बताया है उस मेथड को याद कर लेना अच्छे से।
PCO2 लेवल देखिए यहाँ पे नॉर्मल है, PCO2 लेवल क्या है यहाँ पे नॉर्मल है, और HCO3 भी क्या है यहाँ पे नॉर्मल है, यानी कि 35 टू 45 होना चाहिए, लेकिन PCO2 भी यहाँ पे नॉर्मल है और HCO3 भी। तो देखिए यहाँ पे एक चीज़ आपने नोट की है, मैंने क्या कहा था, रेस्पिरेटरी अपोजिट होगा। देखिए पीएच बढ़ रही है तो HCO3, HCO3 and PCO2 level क्या हो रहे हैं, घट रहे हैं, मतलब कम हो रहे हैं, है ना। तो ये रेस्पिरेटरी में होता है, मेटाबॉलिक में तो इक्वल होता है, रेस्पिरेटरी अपोजिट होते हैं। तो यहाँ पे ये भी क्या हो जाएगा, अनकंपनसेटेड रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस। ये क्या होगा, एल्कलोसिस, क्योंकि पीएच बढ़ रही है, एसिडोसिस नहीं होगा, ध्यान रखना। ओके, नेक्स्ट देखिए 7.30 मतलब एसिडिक है, PCO2 30 है एंड HCO3 19 है। मैंने क्या कहा था अभी पार्शियल में, जो HCO3 है, मतलब यहाँ पे पहले तो देखिए पीएच, पीएच जो है वो 7.35 है, यानी क्या हो गई, एसिडिक हो गई। क्या हो गई, एसिडिक। अब देखिए एसिडिक है, एसिडोसिस हो गया, है ना, सिंपल सी बात है। HCO3, HCO3 भी एबनॉर्मल है और PCO2 लेवल भी एबनॉर्मल, 35 टू 45 नॉर्मल PCO2 लेवल होना चाहिए, HCO3 22 टू 28। ये वैल्यूज़ का पूरा खेल है दोस्तों, ध्यान रखना। वैल्यूज़ अगर याद है तो सवाल कैसा भी हो आप सॉल्व कर दोगे। यहाँ पे ये वैल्यू भी एबनॉर्मल है, दोनों ही क्या है, एबनॉर्मल है। मैंने क्या कहा था, HCO3 एबनॉर्मल होगा मेटाबॉलिक में, और जो रेस्पिरेटरी है, रेस्पिरेटरी में और मेटाबॉलिक में दोनों में एबनॉर्मल होंगे PCO2 level and HCO3 level. तो यहाँ पे देखिए दोनों ही एबनॉर्मल है, तो ये क्या हो जाएगा, पार्शियली कंपनसेटेड। ये कंपनसेटेड है three five, seven point three five के जस्ट नियर है, यानी पार्शियली कंपनसेटेड है, जस्ट पास में है। इसको हम फुली कंपनसेटेड नहीं बोलेंगे, पार्शियली कंपनसेटेड बोलेंगे। और ये क्या हो जाएगा, मेटाबॉलिक एसिडोसिस। तो ये पार्शियली कंपनसेटेड मेटाबॉलिक एसिडोसिस का यहाँ पे वैल्यू दी गई है। नेक्स्ट वैल्यू देखिए अनकंपनसेटेड की है seven point five zero, seven point, sorry, seven point five two, यानी कि एल्कलोसिस, एल्कलोसिस हो रहा है, बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो ये पीएच कंपनसेटेड नहीं है, ये हो गया अनकंपनसेटेड। नेक्स्ट देखिए इसमें H C O, P C O two level forty and H C O three level thirty. Uncompensated में मैंने क्या कहा था, लेवल जो है HCO3 और PCO2 नॉर्मल लेवल में होंगे, नॉर्मल लेवल में होंगे। तो HCO3 जो है ये थोड़ा सा बढ़ा हुआ, मतलब जस्ट नियर बाई 28 के जस्ट पास ही है, है ना। लेकिन जो PCO2 लेवल है वो क्या है, नॉर्मल है। ये क्या है, नॉर्मल है। तो मतलब ये मेटाबॉलिक एल्कलोसिस को इंडिकेट कर रहा है। ये किसको कर रहा है, अनकंपनसेटेड मेटाबॉलिक एल्कलोसिस। जो वैल्यूज है वो ध्यान में है तो ही आप सॉल्व कर पाओगे। नेक्स्ट देखिए 7.35, 50 PCO2 and 22 HCO3, ये क्या है, कंपनसेटेड रेस्पिरेटरी एसिडोसिस। देखिए एसिडिक पीएच है, यहाँ पे PCO2 लेवल बढ़ा हुआ है एंड HCO3 नॉर्मल है, तो ये क्या है, कंपनसेटेड रेस्पिरेटरी एसिडोसिस। नेक्स्ट देखिए Seven point four five, P C O two level thirty and S C O three level twenty. देखिए यहाँ पे पीएच जो है वो बढ़ी हुई है, ये क्या है, पीएच बढ़ी हुई है मतलब एल्कलोसिस है ना, लेकिन है क्या नॉर्मल यानी कंपनसेटेड है। पी सी ओ थ्री जो लेवल है वो थर्टी है, यानी थर्टी फाइव से ये कम आ गया है ना, सी ओ टू लेवल डिक्रीज हो गया है, तो ये क्या हो जाएगा रेस्पिरेटरी। एस सी ओ थ्री जो, जो आपका एस सी ओ थ्री है वो twenty two just near by है ना, तो ये क्या हो जाएगा कंपनसेटेड रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस। मैंने क्या कहा था कि रेस्पिरेटरी अपोजिट होगा, पीएच अगर बढ़ रही है तो S C O three level and C O two level decrease होंगे, है ना। बस वो ट्रिक आप अगर आपको अगर याद है तो आप इजीली सभी क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो, है ना। तो ये तो बिल्कुल शॉर्ट एंड स्वीट में सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी Acid Base Balance के बारे में। अब कुछ सवाल और देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे फर्स्ट सवाल, सॉरी यहाँ पे फर्स्ट सवाल देखिए, the client is admitted complaining of nausea and vomiting for the past three days. एक पेशेंट जो एडमिट हुआ है वो कंप्लेन कर रहा है नोजिया वॉमिटिंग उसको पिछले तीन दिन से हो रहे हैं, ठीक है। डॉक्टर ने ऑर्डर दिया है कि डी फिफ्टी वन और two N S with potassium added ये उस पेशेंट को देनी है। डॉक्टर ने ये प्रिस्क्राइब की है और एज ए नर्स आपको ये देनी है। Which action by nurse is most appropriate. यहाँ पे नर्स क्या एक्शन लेगी, नर्स का क्या एक्शन होगा, नर्स क्या करेगी। यहाँ पे डॉक्टर ने तो कह दिया है कि D fifty one and two N S potassium देना है, नर्स तो ये करेगी भाई ये जो ड्रग्स या फिर जो भी प्रिस्क्राइब डॉक्टर ने किया है वो देना है। लेकिन अभी यहाँ पे नर्स करेगी क्या, ऑप्शंस आपको दे रखे हैं। Obtain an IV controller, next check the client vital sign hourly, next check the sodium level, next obtain a eighteen gauge catheter uh, to be begin the infusion. यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना है option first, obtain an IV controller. कभी भी पोटेशियम को ऐसे नहीं दिया जाता है कि डाल दिया चलो बोतल के अंदर दो एन एस बोतल में पोटेशियम डालना है और पेशेंट को स्टार्ट कर देना है, ऐसा नहीं करना। आईवी कंट्रोलर की ज़रूरत पड़ेगी, आईवी कंट्रोलर की ज़रूरत पड़ेगी। पेशेंट को वो ड्रिप से कम या फिर ज़्यादा हो सकता है, तो पेशेंट को कार्डियक डिसरिथमिया होने के बहुत ज़्यादा चांसेज होते हैं, इसलिए पोटेशियम को कभी भी आईवी यूज़ या फिर आईवी नहीं दिया जाता है। जब भी दिया जाता है वो आईवी कंट्रोलर से ही दिया जाता है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ का, बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये सवाल। If potassium is added IV fluid, a controller is required because too rapid infusion of potassium can lead to cardiac arrhythmia. Cardiac arrhythmia ये कॉज कर सकता है अगर क्विकली या फिर रैपिड इन्फ्यूजन अगर इसका हो जाए तो, इसलिए आईवी कंट्रोलर आपको सबसे पहले ऑब्टेन करना होगा, उसके बाद में ये जो भी फ्लूइड आपको मतलब बताया गया, प्रिस्क्राइब किया गया डॉक्टर के द्वारा, वो देना है। नेक्स्ट सवाल देखिए, A client is admitted to the unit with third degree burn to his chest and neck. एक ऐसा पेशेंट एडमिट हुआ है जिसको थर्ड डिग्री बर्न हुआ है और चेस्ट और नेक में जो है ज़्यादा, मतलब जो भी बर्न पार्ट हुआ है वो कहाँ से हुआ है, चेस्ट और नेक से। The nurse should be vigilant, vigilant का मतलब होता है सतर्क होना है, सजग रहना है ना। To assess which of the following. Nurse वहाँ पे सतर्क है या फिर नर्स जो है उस पेशेंट को असेस कर रही है तो क्या असेस करेगी। ऑप्शंस आपको दे रखे हैं circulation, airway, urinary output, pain. यहाँ पे आपको आंसर में करना है option second, airway. Airway maintenance first priority रहेगी। ओके, एयरवे मेंटेनेंस आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी रहेगी, ध्यान रखना। चेस्ट पे वैसे भी बर्न कहाँ पे और क्या है, चेस्ट और नेक वाले रीजन में, तो ब्रीदिंग डिफिकल्टी होगी, तो एयरवे मॉनिटर उस पेशेंट का करते रहना है। देखिए यहाँ पे रेशनल में, because the client is burn to the chest is too likely to be he has airway difficulty. अगर चेस्ट बर्न हुआ है तो सीधी सी बात है उसको एयरवे डिफिकल्टी होगी, तो the nurse should assess the client to smoke inhalation. साथ ही साथ नर्स जो है उस पेशेंट को ये भी पूछेगी कि कहीं आप बीड़ी सिगरेट तो नहीं पीते हैं, क्योंकि पेशेंट चाहे कितना भी बीमार हो जाए, कितना भी जल जाए, लेकिन पेशेंट की जो आदत होती है ना वो कभी नहीं छूटती है ना। वो जब मिनिमाइज होती है तो वो धीरे धीरे होती है, अगर वो छोड़ना भी चाहे ऐसी आदत को तो वो धीरे धीरे छूटती है। तो यहाँ पे स्मोक इनहेलेशन करता है कि नहीं करता वो भी पूछ लेना है, लेकिन इस पेशेंट की एयरवे जो है वो आपको सबसे पहले असेस करना है। नेक्स्ट सवाल देखिए, the client with hypo hypoparathyroidism has a lack of parathyroid sorry parathyroid hormone. देखिए जो हाइपोथायरॉयडिज्म का पेशेंट है जिसमें पैराथायरॉयड हार्मोन की कमी हो रखी है, सवाल क्या पूछा जा रहा है, the client will most likely have a serum calcium level of which of the following. Patient में कौन सा सीरम कैल्शियम लेवल यानी कितना क्या सीरम कैल्शियम लेवल आपको देखने को मिलेगा, क्या हो रखा है, पैरा हाइपोपैराथायरॉयडिज्म यानी पैराथायरॉयड हार्मोन की कमी हो रखी है, तो क्या पैरामीटर या फिर कितना क्या सीरम कैल्शियम लेवल आपको इस पेशेंट में देखने को मिलेगा, सवाल ये पूछा जा रहा है। सवाल यहाँ पे पूछा गया है तो यहाँ पे एक ही जवाब है, यहाँ पे सीधा सा सिंपल सा, यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर कर देना option first 3.5 point five M G per D L. Hypothy sorry parathyroid hormone की अगर कमी हो रही है तो कैल्शियम का लेवल डिक्रीज होगा, बाकी सभी यहाँ पे नॉर्मल वैल्यू से अबव है। ओके देखिए यहाँ पे the normal calcium level is eight point five to ten point five M G per D L, ये नॉर्मल कैल्शियम लेवल होता है। यहाँ पे पैराथायरॉयड हार्मोन की कमी हो रही है तो कैल्शियम भी कम बनेगा, तो यहाँ पे 3.5 एक ही वैल्यू जो है जो कम यानी कैल्शियम को इंडिकेट कर रही है, बाकी तो सभी नॉर्मल वैल्यूज है कैल्शियम की, मतलब नॉर्मल से अबव है, एलिवेटेड है। ओके नेक्स्ट देखिए, a client is admitted with a pH, जो मैंने आपको सवाल बताया अभी पीएच वाले, वैसा ही सवाल यहाँ पे देख लीजिए। पीएच 7.30 दे रखी है, PCO2 48 mmHg दे रखा है एंड HCO3 30 दे रखा है। नर्स असेस कर रही है तो कौन सी फाइंडिंग नर्स को देखने को मिलेगी। पीएच देखिए क्या है, डिक्रीज है।
पीसीओ टू क्या है, इंक्रीज है। एनसीओ थ्री क्या है, इंक्रीज है, यानी ये क्या हो रहा है, रेस्पिरेटरी अपोजिट, आर ओ याद करो, आर ओ रेस्पिरेटरी अपोजिट। अगर पीएच डिक्रीज हो रही है, PCO two and NCO three increase हो रहा है, तो ये किसको इंडिकेट कर रहा है, रेस्पिरेटरी को। किसको, रेस्पिरेटरी को। अब हो क्या रहा है, एसिडोसिस। क्या हो रहा है, एसिडोसिस, पीएच गिर रही है, तो यहाँ पे आंसर में क्या हो जाएगा आपका, रेस्पिरेटरी एसिडोसिस। तो इस प्रकार से आपको सॉल्व करना है। अगर आपको वैल्यूज याद है तो बिल्कुल सिंपल सिंपल तरीके से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर दोगे, पता ही नहीं चलेगा कि क्वेश्चन का आंसर ज़्यादा डिफिकल्ट लगा क्या आपको, है ना। तो वैल्यूज आपको याद करनी है, ट्रिक भी आपको याद करनी है। तो रेस्पिरेटरी अल्कलोसिस आपका करेक्ट आंसर, सॉरी रेस्पिरेटरी एसिडोसिस आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, जो मैंने आपको पहले भी कहा था कि इस प्रकार से सवाल पूछे जा सकते हैं। देखिए, क्लाइंट एडमिट हुआ है जिसको मोटर व्हीकल एक्सीडेंट हुआ है, मोटर व्हीकल एक्सीडेंट का पेशेंट है और वो एडमिट हुआ है। एक्सटेंसिव इंटरनल ब्लीडिंग, बहुत ज़्यादा इंटरनल ब्लीडिंग उस पेशेंट की हुई है, ये सस्पेक्टेड हुआ है, मतलब उसमें बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हुई है उस पेशेंट को। अब सवाल में पूछा आपको जा रहा है Acid Base Balance है, पीएच है उस पेशेंट की, जब सीरम पीएच चेक की जाती है तो पीएच उसकी सेवन पॉइंट जीरो आ रही है, पीसीओ टू जो है वो thirty two M M H G आ रहा है, द एस सी ओ थ्री जो है वो ट्वेंटी मिलीक्विवेलेंट पर डेसीलीटर आ रहा है। The nurse should assess the laboratory finding which of the following. यहाँ पे जो लेबोरेटरी फाइंडिंग असेस कर रही है, ये फाइंडिंग नर्स ने देखी तो नर्स को क्या लगा, यानी कौन सा Acid Base Balance इस पेशेंट में हो सकता है। देखिए यहाँ पे क्या है, पीएच गिर रही है, पीसीओ टू लेवल भी गिर रहा है एंड एससीओ थ्री लेवल भी गिर रहा है। नॉर्मली बाईस से अट्ठाईस एससीओ थ्री, ठीक है, पैंतीस से पैंतालीस पीसीओ टू लेवल। तो ये नॉर्मल वैल्यूज अगर याद है ना तभी ये सोल्व कर पाओगे आप, ध्यान रखना। अब यहाँ पे होगा क्या, ये M O metabolic equal, respiratory opposite हो रहा था, मेटाबॉलिक इक्वल यानी पीएच गिर रही है, एससीओ थ्री लेवल भी गिर रहा है, पीसीओ टू लेवल भी गिर रहा है। यहाँ पे कंपनसेटेड, अनकंपनसेटेड, पार्शियल कंपनसेटेड नहीं पूछा गया है। अगर सिंपल सा सवाल पूछा जाए तो सिंपल ही जवाब आपको देना है। ओके, देखिए मेटाबॉलिक इक्वल है, एसिडोसिस हो रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, मेटाबॉलिक एसिडोसिस। ऑप्शन फर्स्ट जो है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल है ना, अगर आपको वैल्यूज याद है और ट्रिक याद है तो आप बिल्कुल इजीली सॉल्व कर दोगे। ओके, नेक्स्ट देखिए, which of the following equipment should the obtain to safely administer magnesium sulphate. Magnesium sulphate अगर किसी पेशेंट को एडमिनिस्टर करनी है तो कौन सा इक्विपमेंट आप ऑब्टेन करोगे। जैसे आपने पोटेशियम दिया है वैसे ही मैग्नीशियम सल्फेट को देना है, क्योंकि मैग्नीशियम सल्फेट की भी टॉक्सिसिटी हो सकती है। तो यहाँ पर भी आपको आंसर में करना होगा एन आईवी रेट कंट्रोलर। जो आईवी रेट कंट्रोलर डिवाइस होती है वो आपको यूज़ करनी होगी, वो आपको ऑब्टेन करनी होगी ताकि मैग्नीशियम सल्फेट को एक कंट्रोल रेट से पेशेंट को एडमिनिस्टर किया जा सके। देखिए, an IV controller must be obtain in order to safely Administer magnesium sulphate. If magnesium sulphate is administered too quickly, toxicity can result. देखिए अगर आप मैग्नीशियम सल्फेट को भी अगर क्विकली या फिर रैपिडली आप देते हैं तो टॉक्सिसिटी इसकी भी हो सकती है और इसकी वजह से रेस्पिरेटरी अरेस्ट पेशेंट को हो सकता है। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ से सवाल भी पूछे जाते हैं। मैग्नीशियम सल्फेट की एंटीडोट क्या होती है? Calcium gluconate, calcium gluconate. Next सवाल देखिए, Which medication can potentiate a fluid volume deficit? कौन सी वो मेडिकेशन है जो फ्लूइड वॉल्यूम डेफिसिट के लिए रेस्पॉन्सिबल है या फिर पोटेंशिएट है? ऑप्शन देखिए, फर्स्ट है इंसुलिन, यहाँ पे कुछ ब्रांड नेम दे रखे हैं, प्रोप्रेनोलोल, फ्रूसेमाइड एंड डाइजीपाम के। यहाँ पे आपको सवाल का आंसर कर देना है ऑप्शन सी, फ्रूसेमाइड यानी लासिक्स। लासिक्स क्या करती है? यूरिन आउटपुट बढ़ा देती है। अगर यूरिन आउटपुट बढ़ जाएगा, पेशेंट ज़्यादा अगर फ्रूसेमाइड खा ले तो उसकी वजह से क्या होगा? फ्लूइड वॉल्यूम डेफिसिट हो जाएगा। अगर यूरिन आउटपुट बढ़ रहा है तो फ्लूइड वॉल्यूम क्या हो रहा है? डेफिसिट हो रहा है। फ्लूइड वॉल्यूम बाहर निकल रहा है बॉडी से। फ्लूइड वॉल्यूम डेफिसिट के लिए कौन सा मेडिकेशन रेस्पॉन्सिबल है? लासिक्स यानी फ्रूसेमाइड। देखिए लासिक्स जो है ये नॉन पोटेशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक होती है जो फ्लूइड वॉल्यूम डेफिसिट के लिए रेस्पॉन्सिबल होती है। नेक्स्ट देखिए सवाल, The client is admitted to the unit with anorexia nervosa. The nurse is aware that the client might show the sign of which of the following. देखिए पेशेंट आपके पास में आया एनोरेक्सिया नर्वोसा का, मतलब पेशेंट कुछ भी खा पी नहीं रहा है। बुलिमिया नर्वोसा जो डिजीज कंडीशन होती है ये साइकेट्रिक कंडीशन है, है ना। बुलिमिया नर्वोसा में क्या होता है, पेशेंट बहुत ज़्यादा खाता है, जितनी ज़रूरत होती है उससे भी डबल तिबल वो खा लेता है, मतलब दो तीन गुना वो ज़्यादा ही खाता है। लेकिन एनोरेक्सिया नर्वोसा में पेशेंट को ऐसा लगता है कि मैं कहीं ओबेसिटी का शिकार ना हो जाऊं, इसलिए वो बिल्कुल भी खाना नहीं खाता है। तो वो कंडीशन होती है एनोरेक्सिया नर्वोसा। अगर पेशेंट कुछ भी खा पी नहीं रहा है तो क्या होगा, यानी कौन सा Acid Base Balance देखने को मिलेगा? देखिए एसिडोसिस होना है, हंड्रेड परसेंट एसिड तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, मतलब एसिडिक पीएच जो है वो गिरेगी ही गिरेगी। एचसीएल तो सिक्रीट होगा, पेशेंट चाहे खाए चाहे ना खाए, एसिड तो बनेगा, स्टोमक से एसिड तो बनेगा ही बनेगा। तो यहाँ पे जो कंडीशन होगी वो क्या होगी, मेटाबॉलिक एसिडोसिस, है ना। अगर वॉमिटिंग हो रही है, अगर वॉमिटिंग हो रही है, सवाल पूछे जाते हैं कि एक पेशेंट है जिसको कंटिन्यूस तीन दिन से वॉमिटिंग हो रही है, तो यहाँ पे कौन सा Acid Base Balance होगा? तो देखिए एसिड क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है, मतलब एसिड कंटेंट बाहर आ रहा है, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, मेटाबॉलिक एल्कलोसिस। वहाँ पे पीएच क्या हो जाएगी, एल्कलोसिस। अगर डायरिया पेशेंट को है, यानी एल्कलाइन जो नेचर है वो होती है इंटेस्टाइन की, अगर पेशेंट को डायरिया हो रखा है तो वो अल्कलाइन जो नेचर है वो एसिडिक पीएच में बदल जाएगी, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, मेटाबॉलिक एसिडोसिस। तो ये जो टर्म्स है ऐसी बस आपको समझने की ज़रूरत है, ऐसे जो भी सवाल पूछे जाते हैं वो आपको सिर्फ समझने की ज़रूरत होती है। ओके, नेक्स्ट एंड लास्ट सवाल देखिए, यहाँ पे सवाल में कुछ यहाँ पे सॉल्यूशन दे रखा है। A client is anorexia with anorexia nervosa is to state a negative nitrogen uh, balance.
यानी ये जो स्टेट है एनोरेक्सिया नर्वोसा की, ये नेगेटिव नाइट्रोजन बैलेंस पे वर्क करती है। तो यहाँ पे जो पेशेंट होगा वो मेटाबॉलिक एसिडोसिस से सफ़र करेगा। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन आज की इस वीडियो का। प्लीज़ फ्रेंड्स, आप सभी से रिक्वेस्ट है लाइक करके अपने फ्रेंड्स को शेयर जरूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो आप सब्सक्राइब करके लाइक सॉरी सब्सक्राइब करके आप बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको हर एक अपडेट जल्द से जल्दी मिलते रहे। देखिए, the client is admitted with a blood glucose level five four five, पाँच सौ पैंतालीस M G per D L blood glucose level आ रहा है। ऐसा पेशेंट आपके पास में एडमिट हुआ है, यानी डायबिटीज़ मेलाइटस का ये पेशेंट है, बहुत ज़्यादा शुगर लेवल बढ़ा हुआ है। Which action by the nurse indicate that the nurse is aware of the client's need. Nurse क्या एक्शन लेगी? नर्स को पता है कि इस पेशेंट को ये हो रखा है, तो नर्स की नीड के अकॉर्डिंग नर्स क्या एक्शन लेगी? यहाँ पे आपको आंसर में करना होगा the nurse prepare to administer insulin IV. IV insulin patient को एडमिनिस्टर करवाना है, ये एक्शन आपको लेना है क्योंकि ब्लड ग्लूकोज लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है। The client with blood glucose for five five four five M G per D L is metabolic acidosis. और आपने एक वर्ड सुना होगा D K A, diabetic ketoacidosis. Diabetes mellitus हो रहा है तो भी क्या होगा, मेटाबॉलिक एसिडोसिस। ओके, ध्यान रखना। And IV with insulin will be ordered. तो यहाँ पे इंसुलिन जो है वो उस पेशेंट को देना है, वैसे भी ऑलरेडी उसका ब्लड शुगर लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है। तो ये थे हमारे कुछ सवाल और ये था कंप्लीट Acid Base Balance का टॉपिक। उम्मीद करूंगा कि आप सभी को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपको कहीं डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा हमारे साथ। Thank you so very much.